दोस्तों का welcome है दोस्तों, आज संडे का दिन है और आपके लिए वीडियो हाजिर है। तो दोस्तों, आज आपके लिए लाया हूँ बहुत ही अच्छी वीडियो। दोस्तों, हम अपने घरों में इंडोर money plant लगाते हैं। तो money plant के पत्ते को जो बड़े करने के लिए हमें एक वहाँ स्टिक लगानी पड़ती है। तो वो स्टिक आज कहाँ बनती है, कहाँ मिलेगी, तो उसके रेट क्या होंगे, तो आज चलिए आपको लेके चलता हूँ money plant की फैक्ट्री में, जहाँ पे वो स्टिक बनती हैं। तो उससे पहले आप हमारे channel पर नए हो तो इसे subscribe करके बेल आइकन ऑन कीजिए, क्योंकि मैं नर्सरी पे जा जा के बहुत अच्छी अच्छी आपके लिए वीडियो बनाता हूँ। और नेक्स्ट संडे को मैं जाने वाला हूँ कापासेड़ा। कापासेड़ा जाके वहाँ पे Gardening की शॉप है, जहाँ पे बहुत ही सस्ते दामों पे Gardening का प्रोडक्ट मिलता है, चाहे आप गमले ले जाएँ, चाहे फर्टिलाइज़र लीजिए। तो मैं जाऊंगा उस वीडियो को देखने के लिए। आप इस channel को फटाफट subscribe कीजिए और बेल आइकन ऑन कीजिए ताकि आप वो वीडियो मिस ना कर सकें। तो दोस्तों ज़्यादा टाइम ना लेते हुए चलिए वीडियो अपनी स्टार्ट करते हैं। दोस्तों हम आ गए हैं, देखिए यहाँ पे money plant की कोयर स्टिक जो है तैयार होती है। तो आप सबसे सामने देख सकते हैं, पहले जाली कट रही है और ये जाली काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है, जिससे जब money plant की जो को स्टिक है ये इस पर हम पानी गिराते रहते हैं, तो अगर बढ़िया इसमें नहीं डालेंगे तो ये ख़राब हो जाएगी। तो ये देखिए, ये नारियल के रेशे जब छील लेते हैं तो ये बचता है, तो इसे मशीन में डाल के बारीक किया गया है।
इसी को ये तार के ऊपर रख के पैक कर देते हो ना?
और इधर देखिए, इधर इन्होंने ये पैक कर दिए हैं जाली के अंदर, इसके अंदर इसी में जड़ें जाती हैं और पत्ते money plant के बड़े साइज़ के होने लगते हैं। इधर देखिए एक जाली और इस पे चढ़ाई जा रही है जो कि प्लास्टिक की है, ये देखिए। और ये money plant की इसका प्राइस आपको बता देते हैं, ये दस रुपये फिट के हिसाब से मिलती है। दस रुपये फिट, जितने आप ऊपर जाते जाएंगे बढ़ते जाएगा। तो आप याद रखिए दस रुपये फिट के हिसाब से मिलती है। और नॉर्मल गमले के लिए लेना है तो आपको यहाँ पे पचास रुपये की मिल जाएगी। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे हर साइज़ की अवेलेबल है इनके पास। बड़ी से बड़ी देखिए, बहुत बड़े बड़े लगा रखे हैं इन्होंने। जो money plant बहुत बालों पे चढ़ाते तो उनके लिए देखिए बड़ी बड़ी स्टिक लगा रखी है। तो आपको दिखाते हैं money plant में गमले में आपको कहाँ लगाना होगा तो भी आपको रिजल्ट अच्छा मिलेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसी का काम होता है। और ये देखिए चारों तरफ जो ये पुराने रेशे हैं ये आए हैं अभी फैक्ट्रियों से। तो आपको लेके चलता हूँ money plant में, दिखाता हूँ कैसे आपको लगाना है। तो ये देखिए इधर money plant गमलों में लगे हुए हैं और देखिए यहाँ पे सब में स्टिक लगी हुई है।
नर्सरी
तो देखिए money plant की जड़ एक तो गमले के अंदर होती है और दूसरी जो पत्ते होता है उसके साइड से जड़ निकलती है। तो उसको खाना वो अपना गमले से नहीं लेती, वो अपने साइड रूट से गमला गमले से लेती है। तो आप जब इसको लगा देंगे तो आपके money plant जो है कि बहुत अच्छे से ग्रो होगा। बहुत लोगों के money plant चल नहीं पाते, वो पूछते हैं क्या कारण हमारा money plant चल नहीं पा रहा, तो उसका यही कारण है, आप अपने money plant में स्टिक ज़रूर लगाइए। तो आप देख सकते हैं यहाँ सारे गमलों में लगी हुई है और देखिए कितने अच्छे से इनमें जो ग्रोथ हो रही है। और यही जो होती है कि बहुत लोग कहते हैं हमारे money plant के पत्ते बड़े नहीं होते हैं, तो money plant के पत्ते वो इसी को लगाने से बड़े होंगे। और आपको फिर पानी जो है कि इस स्टिक पे डालना है, तो वहीं से जड़ें जो होती हैं कि अपना फीडिंग लेती हैं। तो आप अपने money plant में ज़रूर ये लगाएँ। तो दोस्तों मेरे channel को अभी subscribe ज़रूर कीजिए, आपके लिए इतनी मैं वीडियो बना रहा हूँ अच्छी अच्छी, तो आप प्लीज़ प्लीज़ मेरे channel को subscribe करके बेल आइकन ज़रूर ऑन करें। और इधर देखिए ये गुलदावरी की ये कटिंग इन्हें लगा रहे हैं, तो देख सकते हैं यहाँ पे। तो अभी ये 15 से 20 दिनों बाद ये तैयार हो जाएगी गुलदावरी सेल करने के लिए, तो देख सकते हैं। तो दोस्तों जल्दी आपको एक नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। और ये दोस्तों अपने फ्रेंड को ये वीडियो शेयर कर सकते हैं कि अगर उनके भी money plant की ग्रोथ नहीं हो रही है और बड़े पत्ते नहीं हो पा रहे हैं तो उनके पास ये वीडियो शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी नॉलेज मिल सके। और दोस्तों सपोर्ट दिखाइए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो फिर मिलते हैं आपको जल्दी एक नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तब तक अपना ख्याल रखिए और अपनी बागवानी को एक घर में ज़रूर एक बागवानी लगाइए और उस बागवानी का अपना ख्याल रखिए। तो बाय बाय, फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में।